आज बिहार में जो नीतीश कुमार जी काम किए हैं, नालंदा में किए हैं, इसके चलते हर जाति का, हर धर्म के लोग साथ हैं और मदद कर रहे हैं और भारी वोट से रीना जी यहाँ चुनाव जीतेगी।
पंचायतों का विकास कैसे किया जाए कौशलेंद्र जी? बहुत मतलब कि बहुत सारे ऐसे पंचायत है वहाँ पे विकास का पहिया अभी तक नहीं पहुँच सकता।
पूरा आज जो जन सैलाब उभरा है और जो जिला से जो न्यूज आ रहा है उसके अनुसार पूरा रीनामय हो गया है, समझे ना।
नमस्कार, मैं अमित चौरसिया और आप देख रहे हैं Nalanda Dastak. अभी हम मौजूद हैं इस्लामपुर विधानसभा क्षेत्र के इस्लामपुर बाजार में और यहाँ पे एमएलसी चुनाव के लिए रोड शो निकाला जा रहा है और हमारे साथ यहाँ के नालंदा के माननीय सांसद कौशलेंद्र कुमार जी हैं। कौशलेंद्र जी, सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर स्वागत।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सर, ये जो रोड शो निकाला जा रहा है इसका उद्देश्य क्या है?
रोड शो हर साल जब कोई चुनाव होता है तो उसमें अपने पक्ष का लोग बात रखना चाहते हैं, तो ये चुने हुए प्रतिनिधि का चुनाव है। जो वार्ड सदस्य हैं, जनप्रतिनिधि जैसे पंचायत समिति, मुखिया, जिला परिषद, विधायक, एमपी, ये लोग वोट देते हैं। ये आम पब्लिक से बहुत मतलब इसमें नहीं होता है। तो वैसे हालत में आज एक माहौल जिला में बने, जिस तरीके से हम लोग पिछले चुनाव में, रीना जी कोई नया प्रत्याशी नहीं है, ये पहले से चुनाव जीते हुए भी हैं, दो दो बार पहले भी जीते हैं। तो एक माहौल हम लोग बनाना चाहते हैं जिला में कि पिछले बार से भी ज़्यादा मत से हम जीतें। जो विपक्ष है बहुत कमज़ोर है यहाँ, तो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा वोट कैसे चार तारीख को हमारे साथ हो, इसके लिए यह काम हम लोग कर रहे हैं।
क्या माहौल है कौशलेंद्र जी, मतलब क्या लगता है आपको,
माहौल देखिए, नालंदा जिला है और नालंदा जिला नीतीश जी मुख्यमंत्री हैं यहाँ के, यहीं के रहने वाले हैं, तो स्वाभाविक चीज़ कि जात पात से ऊपर उठ के सब लोग मदद करते हैं। इसमें विकास के नाम पर हर जाति धर्म के लोग मदद कर रहे हैं।
मतलब कि पंचायतों का विकास कैसे किया जाए कौशलेंद्र जी? बहुत मतलब कि बहुत सारे ऐसे पंचायत है वहाँ पे विकास का पहिया अभी तक नहीं पहुँच सकता।
आपको नहीं है जानकारी, जब पूरा देश घूमिएगा, हम लोग को मौका मिला है। बिहार जैसा अन्य प्रदेश में कई जगह गया हूँ, केरल भी घूमा हूँ। हम एमपी फंड का समीक्षा करने के लिए कई स्टेट गया हूँ। बिहार से जैसा मुझे कुछ गांव नहीं मिला। बिहार में जितना गांव विकसित है उतना अन्य राज्य में नहीं है। आप नहीं तो सर्वे कराइए और दूसरे राज्यों के लोग के मीडिया वाला से बात करके यहाँ से दिखाइए कि बिहार में जो पंचायतों का विकास हुआ है वहाँ से कम है या ज़्यादा है। हमारे के यहाँ नल जल योजना नब्बे परसेंट चालू है, दस परसेंट गड़बड़ी है। अन्य राज्य में वो नहीं है। नली गली यहाँ बहुत ज़्यादा है, ढलाई हो गया, लेकिन अन्य राज्य में नहीं है। सड़क यहाँ गांव में मुख्यालय एक दूसरा से रोड जोड़ने वाला जाइएगा तो हर जगह रोड है, इतना सड़क का निर्माण नहीं हुआ है अभी। आप पूछिए कि आप कैसे सब जगह एक ही, अब और बढ़िया हुआ, लेकिन अभी भी बिहार का जो विकास दर है देश में अन्य राज्यों से सबसे ज़्यादा है। ये पैमाना है इसका कि जहाँ विकास होता है वहीं का विकास दर उसी से ना पैदा होता, पता लगता है। तो आज बिहार में जो नीतीश कुमार जी काम किए हैं, नालंदा में किए हैं, इसके चलते हर जाति का, हर धर्म के लोग साथ हैं और मदद कर रहे हैं और भारी वोट से रीना जी यहाँ चुनाव जीतेगी।
पंचायत प्रतिनिधियों को क्या संदेश देना चाहेंगे सर जो जीते हुए हैं?
तो पंचायत प्रतिनिधि को संदेश हम देना चाहते हैं कि जब से नीतीश कुमार जी बिहार के मुख्यमंत्री बने तो इन्होंने पंचायतों में आरक्षण दिया और महिलाओं को पचास परसेंट आरक्षण दिया। उसके बाद इन्होंने तनख्वाह भी देना शुरू किया। ये काम मुख्यमंत्री ने किया है। अभी फिर मुख्यमंत्री ने घोषणा किया था, ये रीना जी भी सवाल शायद उठाई थी हाउस में कि भाई जो जनप्रतिनिधि पंचायत प्रतिनिधि हैं उनको तनख्वाह कम मिलता है और बढ़ाना चाहिए। तो अब तो मुख्यमंत्री जी उसके लिए भी घोषणा कर दिए कि हम लोग इसको डबल करने जा रहे हैं। इसलिए मुख्यमंत्री जी सबके साथ सबका विकास के लिए जो पैमाना चलाते हैं वो साथ रहना चाहते हैं और उसके लिए जनता यहाँ हर जाति धर्म के लोग उनके साथ है।
विरोधियों को क्या कहेंगे महेंद्र जी? मतलब कि जो विरोधी हैं वो दावा कर रहे हैं कि हम जीतेंगे, आप बोल रहे हैं कि हम जीतेंगे, विरोधियों
देखिए, पूरा आज जो जन सैलाब उभरा है और जो जिला से जो न्यूज आ रहा है उसके अनुसार पूरा रीना मय हो गया है, समझे ना, और कोई लड़ाई नहीं है अब रह गया है। यहाँ बीसों मुखिया, बीस गो पंचायत समिति और सभी प्रखंड के जितने भी वार्ड सदस्य हैं, नब्बे परसेंट हम आपको बता रहे हैं कि रीना जी के पक्ष में हो गए हैं। रीना मय हो गया पूरा जिला और इसमें कोई लड़ाई किसी से नहीं है।
देखिए हमारे साथ महेंद्र जी थे, कौशलेंद्र सिंह, जो कि हमारे हर एक सवाल का प्रमुखता से जवाब, जिनका कहना है कि हम इस बार चुनाव निकालेंगे। ऐसे ही देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहें Nalanda Dastak. धन्यवाद।